नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, राजस्थान और देश भर में तूफान की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग ने आशंका जताई है कि 17 मई से गुजरात में भारी बारिश शुरू हो सकती है। आने वाले दिनों में और बढ़ सकती है मुश्किलें। सौराष्ट्र और कच्छ जैसे इलाकों में 18-19 मई को भारी बारिश की चेतावनी दी है। वहीं आपको राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर, अलवर, धौलपुर में भी कई बारिश की चेतावनी दी है। पूरी जानकारी देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक, वरना आपको पछताना पड़ सकता है, क्योंकि हमने इस वीडियो में बताई है एक एक और सटीक जानकारी आपके लिए, जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने शुक्रवार को आगाह किया है कि अगले 36 घंटों में लक्षद्वीप और अरब सागर के ऊपर चक्रवात बन सकता है। इससे देश के दक्षिणी हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है। विभाग ने यह भी चेतावनी दी है कि इस कारण 18 मई तक गुजरात के तट पर उच्च तीव्रता का चक्रवात तौकते हुए पहुंचेगा। गुजरात में भारी बारिश की चेतावनी दे दी गई है। अगले पाँच छः दिनों में 50 से 80 किलोमीटर की प्रति घंटा रफ्तार से तेज़ हवाएँ भी चल सकती है। साथ ही आपको बता दें, केरल, तमिलनाडु में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। चक्रवात के असर से 24 घंटों में लक्षद्वीप के भारी हो सकती है बारिश। केरल और तमिलनाडु में 16 मई तक भारी बारिश की आशंका जताई जा रही है। मौसम विभाग ने केरल और लक्षद्वीप के तीन जिलों में शुक्रवार को केरल समुद्री तूफान tau te दक्षिण पूर्व और उससे छठे पूर्वी मध्य अरब सागर के ऊपर बना हुआ है। इसके आज दोपहर तक एक गंभीर चक्रवात में कल सुबह 16 मई तक बहुत गंभीर चक्रवात में बदलने की उम्मीद है। इसके उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ने की उम्मीद है। 18 मई तक सुबह पोरबंदर और नलिया के बीच गुजरात में दस्तक दे सकता है। मध्य पाकिस्तान के ऊपर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। एक ट्रफ रेखा इस चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र से राजस्थान होते हुए पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक निचले स्तरों पर फैली हुई है। विदर्भ और आसपास के इलाकों में एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। एक अन्य चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र गंगीय पश्चिम बंगाल के ऊपर और साइक्लोनिक सर्कुलेशन आमाम मध्य भाग पर बना हुआ है। पिछले 24 घंटों के दौरान केरल, तटीय कर्नाटक के कुछ हिस्सों, लक्षद्वीप, असम और अरुणाचल प्रदेश में भारी बहुत बारिश हो चुकी है। उत्तर पूर्व भारत के बाकी हिस्सों में सिक्किम, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में, राजस्थान के कुछ हिस्सों और जम्मू कश्मीर से हल्की मध्यम बारिश दर्ज की गई है। दोस्तों, आपको बता दें कि 24 घंटों के दौरान केरल और तमिलनाडु के शेष भागों में, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात के कुछ हिस्सों में, सिक्किम और उत्तर भारत में एक दो स्थानों पर मध्यम से हल्की बारिश हो सकती है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है, जो दो स्थानों पर मध्यम बारिश हो सकती है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में, पश्चिमी हिमालय और पंजाब, राजस्थान में हल्की बारिश हो सकती है। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर आपको खबर पसंद आती है तो, और इस वीडियो में कमेंट करके हमें बताइए कि आप इस वीडियो को कहाँ से देखते हो, ताकि हम आपको सटीक जानकारी दे पाएँ। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहे एवन Fact के साथ।